AKASHVANI Madhya Pradesh से प्रस्तुत हैं प्रादेशिक समाचार। नमस्कार, समाचारों के साथ मैं शेख महजबीन अलमास। मुख्यमंत्री डॉक्टर मोहन यादव ने कहा है कि दक्षिण भारतीय उद्योगपति मध्य प्रदेश में औद्योगिक इकाइयाँ प्रारंभ कर प्रदेश के द्वारा उद्योगपतियों को प्रदान की जा रही सहूलियतों का लाभ लें। इससे मध्य प्रदेश के लोगों के लिए भी रोजगार के नवीन अवसर सृजित होंगे। मुख्यमंत्री डॉक्टर यादव आज कोयम्बटूर में interactive session on investment opportunities in Madhya Pradesh का शुभारंभ करेंगे। इस सेशन में अब तक 700 से अधिक निवेशकों और उद्यमियों ने पंजीयन कराया है। यह आयोजन फरवरी 2025 में होने वाली invest Madhya Pradesh global investor summit के रोड टू जीआईएस श्रृंखला का हिस्सा है। इन्वेस्ट MP इंटरैक्टिव सत्र में उद्योगपतियों को मध्य प्रदेश सरकार की निवेश प्रोत्साहन, नवाचार और सतत विकास की गतिविधियों की जानकारी देंगे। मुख्यमंत्री डॉक्टर यादव टेक्सटाइल्स एवं गारमेंट इंजीनियरिंग और सूचना प्रौद्योगिकी क्षेत्र में निवेश के लिए उद्योगपतियों से चर्चा करेंगे। पीएम जनमन योजना में प्रदेश में रह रहे बैगा, भारिया एवं सहरिया जनजाति के परिवारों को बिजली कनेक्शन देने का काम किया जा रहा है। इन तीनों विशेष पिछड़ी जनजातियों के विकास के लिए बजट में प्रदेश सरकार ने सौ करोड़ रुपए का प्रावधान किया है। पीएम जनमन के अधीन ऊर्जा विभाग की हर घर बिजली प्रदाय योजना में दो चरणों में सत्ताईस हजार तीन सौ छप्पन लक्षित परिवारों को घरेलू बिजली कनेक्शन दिए जाएंगे। पहले चरण में दस हजार नौ सौ बावन परिवारों को बिजली कनेक्शन देने का काम पंद्रह अगस्त तक पूरा कर लिया जाएगा। दूसरे चरण में सोलह हजार चार सौ चार परिवारों को बिजली कनेक्शन देने का काम इकतीस दिसंबर तक पूरा करने का लक्ष्य रखा गया है। प्रधानमंत्री NARENDRAMODI 25वें कारगिल दिवस के अवसर पर कल कारगिल युद्ध स्मारक का दौरा करेंगे। श्री मोदी सर्वोच्च बलिदान देने वाले शहीदों को श्रद्धांजलि अर्पित करेंगे। प्रधानमंत्री शिनकुल्ला सुरंग परियोजना का वर्चुअल रूप से पहला विस्फोट भी करेंगे। यह चार किलोमीटर से अधिक लंबी ट्विन ट्यूब सुरंग लेह को सभी परिस्थितियों में देश के अन्य हिस्सों से जोड़ेगी। लगभग 15,800 फीट की ऊंचाई पर बनाई जाने वाली ये सुरंग दुनिया की सबसे ऊंची सुरंग होगी। कारगिल दिवस का रजत जयंती समारोह कल 26 जुलाई को भोपाल स्थित शौर्य स्मारक पर आयोजित किया जाएगा। मुख्यमंत्री डॉक्टर मोहन यादव इस कार्यक्रम के मुख्य अतिथि होंगे। समारोह में एनसीसी कैडेट्स कारगिल के अमर शहीदों को श्रद्धांजलि देंगे। मध्यप्रदेश छत्तीसगढ़ एनसीसी संचालनालय से प्राप्त जानकारी के अनुसार मुख्यमंत्री के साथ निदेशालय के अतिरिक्त महानिदेशक मेजर जनरल अजय कुमार महाजन भी अमर शहीद जवानों को श्रद्धांजलि अर्पित करेंगे। खाद्य नागरिक आपूर्ति एवं उपभोक्ता संरक्षण मंत्री गोविंद सिंह राजपूत ने निर्देश दिए हैं कि उपार्जन की हुई मूंग निर्धारित मानकों से खराब गुणवत्ता की पाए जाने पर वेयर हाउस संचालक और जिम्मेदार अधिकारियों पर कठोर कार्रवाई की जाए। यही नियम ई उपार्जन पोर्टल पर दर्ज मात्रा से भिन्न पाए जाने पर लागू होंगे। मूंग और उड़द के भंडारण में किसी प्रकार की गुणवत्ता में कमी को रोकने के लिए श्री राजपूत ने संबंधित विभागों से समन्वय कर राज्य स्तरीय दल बनाने और जांच करने के निर्देश दिए हैं। जांच दल गोदामों में भंडारित मूंग उड़द की गुणवत्ता और मात्रा की जांच करेंगे। प्रदेश में बारिश का दौर जारी है। अब तक इस मानसून सीजन की 35 प्रतिशत बारिश हो चुकी है। लगातार बारिश के कारण नर्मदा का जलस्तर दो फीट बढ़ गया है। दूसरी नदियों और बांधों में भी लगातार पानी का लेवल बढ़ रहा है। इस वजह से कई जिलों में बाढ़ जैसे हालात बन गए हैं। मौसम विभाग ने आज भी भोपाल, जबलपुर समेत अट्ठारह जिलों में तेज बारिश का अलर्ट जारी है। सीजन में पहली बार प्रदेश में बारिश का आंकड़ा औसत बारिश के बराबर आया है। प्रदेश में चौदह दशमलव छह इंच बारिश हो चुकी है। अब तक इतनी ही बारिश होनी चाहिए थी। प्रदेश के पश्चिमी हिस्से भोपाल, इंदौर, उज्जैन, नर्मदापुरम, ग्वालियर, चंबल संभाग में एवरेज से चार प्रतिशत ज्यादा पानी गिर चुका है, जबकि पूर्वी हिस्से रीवा, सागर, जबलपुर और शहडोल संभाग में पांच प्रतिशत कम बारिश हुई है। अब कुछ समाचार संक्षेप में। पन्ना में कल राजू गौड़ नाम के मजदूर को उन्नीस दशमलव दो दो कैरेट का बेशकीमती नायाब हीरा खुदाई में मिला है। इसकी कीमत लाखों में बताई जा रही है। पन्ना कलेक्टर ने बताया कि मजदूर को उथली हीरा खदान की खुदाई से प्राप्त हीरे को कार्यालय जिला हीरा अधिकारी ने जमा कराया गया है। नर्मदापुरम जिले के आदिवासी बाहुल्य केसला विकासखंड के प्राथमिक और माध्यमिक शाला में अध्यापन कार्य कर रहे शिक्षकों के लिए शिक्षक प्रेरणा संवाद कार्यक्रम आयोजित किया गया। शिवपुरी जिले में आमजन को मिलावट की जानकारी देने के लिए चलित खाद्य प्रयोगशाला विभिन्न स्थानों पर भ्रमण कर रही है। इस बुलेटिन में इतना ही। नमस्कार।